नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
ओटीपी से बदल सकेंगे मोबाइल कनेक्शन, महज मूल्यांकन की जरूरत। और जीडीपी में आएगी सात दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट, एसबीआई की रिपोर्ट में अनुमान।
विभाग ने मोबाइल फोन उपभोक्ताओं के लिए एक बड़ी राहत दी है। यदि प्रीपेड कनेक्शन के उपभोक्ता है और पोस्टपेड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये महज एक वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी के जरिए आसानी से किया जा सकता है। इसके लिए ना तो आपको सिम कार्ड बदलने की जरूरत होगी और ना ही किसी तरह की केवाईसी की।
Cellular operators associate of India ने दूरसंचार विभाग डीओटी से इस संबंध में मंजूरी मांगी थी। इस दौरान कहा गया था कि इस प्रक्रिया को केवाईसी के बजाय वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी बेस्ड ऑथेंटिकेशन के माध्यम से पूरा किया जाए। इस संबंध में दूरसंचार विभाग के एडीजी ने बीते इक्कीस मई को कहा था कि प्रीपेड से पोस्टपेड और पोस्टपेड से प्रीपेड में कन्वर्ट करने की प्रक्रिया को कंपनियों द्वारा बताए जाने वाले नियमों के अनुसार लागू किया जा सकता है। इसके लिए महज मूल्यांकन की जरूरत है, जिसके बाद इस संबंध में अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। इस नोट में ये भी कहा गया है कि हाल के दिनों में ओटीपी आधारित प्रमाणीकरण ऑथेंटिकेशन का चलन काफी बढ़ गया है और तकरीबन हर क्षेत्र में इसका बखूबी प्रयोग किया जा रहा है। कॉन्टैक्टलेस सर्विसेज के लिए ये एक बेहद ही उपयोगी साधन है और इससे व्यापार करने में भी आसानी होती है। इसे नेटवर्क कन्वर्ट करने के लिए भी आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। Bureau report, BCN news.
Gold पर हॉलमार्किंग करना 15 जून से जरूरी हो जाएगा। केंद्र सरकार ने स्वर्ण आभूषण और कलाकृतियों के लिए अनिवार्य रूप से हॉलमार्किंग व्यवस्था लागू करने की समय सीमा 1 जून से बढ़ाकर 15 जून तक कर दी है। उपभोक्ता मामलों के मंत्री पीयूष गोयल की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह फैसला हुआ है।
पंद्रह जून से जौहरियों को सिर्फ चौदह, अठारह और बाईस कैरेट के सोने की आभूषण बेचने की इजाजत होगी। बीआईएस अप्रैल 2000 से सोने के आभूषणों के लिए हॉलमार्किंग योजना चला रहा है। वर्तमान में लगभग 40 प्रतिशत सोने के आभूषणों की हॉलमार्किंग हो रही है। नवंबर 2019 में सरकार ने स्वर्ण आभूषण और कलाकृतियों पर हॉलमार्किंग की 15 जनवरी 2021 से अनिवार्य करने की घोषणा की थी। हालांकि जौहरियों की महामारी के कारण समय सीमा बढ़ाने की मांग के बाद इसे चार महीने आगे एक जून कर दिया था। गोल्ड हॉलमार्किंग कीमती धातु की शुद्धता को प्रमाणित करता है और वर्तमान में यह स्वैच्छिक है। आधिकारिक बयान में कहा गया है कि corona महामारी के मद्देनजर सरकार ने संबंधित पक्षों के इस क्रियान्वित करने और इससे जुड़े मुद्दों के समाधान के लिए और समय देने के अनुरोध को स्वीकार किया है। स्वर्ण आभूषण पर हॉलमार्किंग व्यवस्था 15 जून से शुरू होगी। Bureau report, BCN news.
केंद्र सरकार ने राज्यों समेत सभी साझेदारों से खाद्य तेलों की महंगाई पर काबू पाने के उपायों पर तत्काल कदम उठाने को कहा है। खाद्य तेलों की बेकाबू हो चुकी महंगाई को थामने के लिए केंद्रीय उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय ने सभी साझेदारों के साथ अपनी तरह की पहली बैठक ली।
सूत्रों के अनुसार इनमें जीएसटी हटाने को लेकर शेयर बाजारों में इसके वादा कारोबार पर रोक लगाने तक के विचार शामिल है। सबसे महत्वपूर्ण सुझाव में एक यह था कि खाद्य तेलों के तत्कालीन स्टॉक की स्थिति जानने की जिम्मेदारी बैंकों और सीमा शुल्क विभाग को सौंपी जाए। इसकी वजह यह है कि कारोबारियों को कर्ज लेने के लिए बैंकों को मात्रा और उसके भंडारण लोकेशन की जानकारी देनी होती है। ऐसे में बैंकों को आसानी से पता चलता रहता है कि इनका भंडारण कहां-कहां हो रहा है। Bureau report, BCN news.
देश की जीडीपी की वृद्धि दर बीते वित्त वर्ष 2020 से 21 की चौथी तिमाही में एक दशमलव तीन प्रतिशत रहेगी। एसबीआई रिसर्च की रिपोर्ट इकोरेप में यह अनुमान लगाया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि बीते पूरे वित्त वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था में करीब सात दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट आने का अनुमान है।
एनएसओ मार्च तिमाही तथा 2020-21 के लिए जीडीपी का शुरुआती अनुमान 31 मई को जारी करेगा। रिपोर्ट में कहा गया है कि हमारे नाउ कॉस्टिंग मॉडल के अनुसार चौथी तिमाही में जीडीपी की वृद्धि दर एक दशमलव तीन प्रतिशत रहने का अनुमान है। एनएसओ ने चौथी तिमाही में एक प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पूरे वित्त वर्ष 2020 और 21 में जीडीपी में करीब सात दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट का अनुमान है। पहले उसने पूरे वित्त वर्ष में सात दशमलव चार प्रतिशत की गिरावट का अनुमान लगाया था। Bureau report, BCN news.
Share बाजार में मंगलवार को कारोबार सीमित दायरे में रहा और बीएसई सेंसेक्स और एनएसई निफ्टी दोनों लगभग स्थिर बंद हुए। इसका मुख्य कारण पिछले कुछ सत्रों से बाजार में तेजी के बाद निवेशकों की मुनाफा वसूली रही।
तेईस शेयरों पर आधारित सेंसेक्स चौदह दशमलव सैंतीस की मामूली गिरावट के साथ पचास हजार छह सौ सैंतीस दशमलव तिरपन पर बंद हुआ। दूसरी तरफ नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी दस दशमलव पचहत्तर की हल्की बढ़त के साथ पंद्रह हजार दो सौ आठ दशमलव पैंतालीस अंक पर बंद हुआ। सेंसेक्स के शेयरों में HDFC bank, Axis bank, Reliance Industries, IndusInd bank और एचडीएफसी आदि शेयरों में गिरावट रही। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
ओटीपी से बदल सकेंगे मोबाइल कनेक्शन, महज मूल्यांकन की जरूरत। और जीडीपी में आएगी सात दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट, एसबीआई की रिपोर्ट में अनुमान।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।